यहाँ पे देख सकते हैं आठ हजार रुपए की मुझे यहाँ पे लिमिट मिल चुकी है। अगर आपको भी पैसों की इंस्टेंट इमरजेंसी है तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकती है। देखो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग पे जो लिमिट मिलेगी तो दस हजार रुपए तक की आपको यहाँ पे लिमिट मिल जाएगी। देखो आप इसको एक महीने के लिए भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको उसको ई एम आई के ऊपर यूज करना है तो आप इसको ई एम आई के ऊपर भी आप इसको यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो भाई काफी अच्छी एप्लीकेशन है। यहाँ पे आपको मिलेगी एक क्रेडिट लिमिट। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर की तरफ मुझे यहाँ पे जो लिमिट मिली है वो मिली है क्रेडिट लिमिट। और देखो इस लिमिट को मैं इंस्टेंट अपने बैंक खाते में ट्रांसफर भी यहाँ पे कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मुझे अपनी यू पी आई I D को लगाना है। अगर मैं जैसे अपनी यू पी आई I D को यहाँ पे डालूंगा उसको मुझे यहाँ पे इसको वेरीफाई करना है और ये जो loan है सीधा मेरे बैंक खाते के अंदर मुझे यहाँ पे रिसीव हो जाएगा। देखो यहाँ पे आपको देना पड़ेगा एक पैन कार्ड, एक आपको देना पड़ेगा आधार कार्ड और तुरंत आपका loan यहाँ से अप्रूवल हो जाएगा। अगर आपका सिबिल यहाँ पे डाउन है तो भी आप यहाँ पे loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आपका सिबिल पाँच सौ चार सौ ना तो भी आपको यहाँ पे loan मिल जाएगा। तो भाई काफी अच्छी एप्लीकेशन है, आर बी आई से अप्रूव्ड एप्लीकेशन है। अगर आपको भी अपने loan को अप्रूवल करवाना है, देखो आपको वीडियो को बिल्कुल भी यहाँ पे स्किप नहीं करना। अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे ना तो आपको एप्लीकेशन का नाम पता चलेगा, ना तो आप यहाँ पे loan के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं आठ हजार रुपए की लिमिट है। अगर मैं आठ हजार रुपए की लिमिट को अपने बैंक खाते में ट्रांसफर करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं दो परसेंट की मुझे जी एस टी देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारा मैं आपको लाइव दिखाऊंगा और अभी आपके सामने इस loan को अप्लाई करके भी दिखाऊंगा। अगर आप मेरे तरीके से loan के लिए अप्लाई करेंगे सौ परसेंट आपका यहाँ पे जो loan है वो यहाँ पे अप्रूवल हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको इंटरेस्ट लगेगा जो पर मंथ आपको लगेगा ढाई परसेंट के हिसाब से आपको इंटरेस्ट यहाँ पे लगने वाला है। आपको समय मिलेगा पूरे छह महीने का। यहाँ पे देख सकते हैं आपको छह महीने का पे समय मिल जाएगा। ई एम आई आपके बन के आएगी पंद्रह सौ तैंतीस रुपए, वो भी आप अच्छे से यहाँ पे चेक कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आ जाना। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा लेट चार्ज। अगर आप इसकी लिमिट को लेट मतलब कि इसकी जो ई एम आई है उसको लेट करते हैं तो वहां पे आपको दस परसेंट का आउटस्टैंडिंग ई एम आई का चार्ज यहाँ पे देना पड़ सकता है। ई एम आई की डेट आप यहाँ पे देख सकते हैं आठ तारीख की आपकी ई एम आई की यहाँ पे डेट जो है वो यहाँ पे बन के आ जाएगी। उसके बाद आपको नीचे आना है। आपके पास कोई भी यहाँ पे यूपीआई आईडी यहाँ पे होनी चाहिए। अगर आपके पास कोई भी यूपीआई आईडी है उस यूपीआई आईडी को आपको यहाँ पे लगाना है। जैसे यूपीआई आईडी को आप लगाएंगे इसको वेरीफाई करना है और ये जो loan है सीधा आपके बैंक खाते के अंदर आपको यहाँ पर रिसीव हो जाएगा। अगर आपको आठ हजार रुपये से कम की लिमिट को ट्रांसफर करना है तो कम की भी लिमिट को आप यहाँ पे ट्रांसफर कर सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा आपका loan का अमाउंट। अब जो मेरा loan का अमाउंट है वो है आठ हजार रुपये का। तो यहाँ पे देख सकते हैं आठ हजार रुपये का मेरा loan का अमाउंट है। प्रोसेसिंग फीस इंक्लूड आपको अठारह परसेंट की जी एस टी देनी पड़ेगी एक सौ अट्ठासी रुपए की। नीचे आएंगे आपके जो बैंक खाते में आएंगे वो आएंगे अठहत्तर सौ ग्यारह रुपए आपके बैंक खाते में आ जाएंगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, आपको रिपेमेंट करनी है तिरानवे सौ अट्ठासी रुपए की आपको रिपेमेंट यहाँ पे करनी पड़ेगी। अब अपने अकॉर्डिंग आप अपने ब्याज को चेक कर सकते हैं कि भाई आपको कितना यहाँ पे ब्याज लगा है और कितने आपके बैंक खाते में आएंगे। अठहत्तर सौ ग्यारह रुपए आपके बैंक खाते में आ जाएंगे। आपको जो प्रोक्सिबल जो आपको ब्याज लगा कम से कम पंद्रह सौ रुपए के लगभग आपको यहाँ पे ब्याज लगा है, जो कि काफी एप्लीकेशन से काफी यहाँ पे कम है। आपके फर्स्ट ई एम आई देख सकते हैं कि आठ जो आठ जो उसकी आपकी ई एम आई यहाँ पे आ जाएगी। नीचे आएंगे आपको एपरा रेंज देखने को मिल जाएगी अट्ठावन पर तिरसठ परसेंट के हिसाब से।
अपने ई एम आई का शेड्यूल को भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आप इसको व्यू करेंगे, अपनी जो भी आपकी ई एम आई है उसको आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। देखो इसको अप्लाई कैसे करना है, अप्रूवल आपको कैसे लेना है। काफी लोग क्या करते हैं, loan तो अप्लाई करते हैं, जिनको loan apply करने का बिल्कुल भी नहीं पता होता और, और आगे चलकर उनका loan भी यहाँ पे रिजेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना पहला स्टेप यहाँ पे कंप्लीट कर लेना है। देखो आपको जो पहला स्टेप मिलेगा वहां पे आपको डालना पड़ेगा अपना पैन नंबर। देखो जो भी आपका पैन नंबर है वो पैन नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। पैन नंबर डालने के बाद आपको नीचे आना है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है आधार कार्ड के ऊपर वो डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करने के बाद आपको नीचे आना है, आपको कितनी लिमिट चाहिए, अगर आपको दस की चाहिए, पंद्रह की चाहिए, बीस की चाहिए, जितनी भी आपको लिमिट चाहिए उतनी लिमिट आपको यहाँ पे डाल देनी है। अब जैसे कि यहाँ पे मैंने डाल दिया दस हजार रुपए की, तो आपको भी जितने भी लिमिट चाहिए उतनी लिमिट यहाँ पे डाल देनी है। देखो वो डिपेंड करेगा आपके सिबिल स्कोर के ऊपर कि आपका सिबिल यहाँ पे कैसा है। अगर आपका सिबिल अच्छा होगा तो आपको अच्छी लिमिट मिल सकती है, अगर आपका सिबिल यहाँ पे डाउन होगा तो आपको पांच हजार से लेकर आठ हजार रुपए के बीच की यहाँ पे लिमिट मिल जाएगी। अब आपको नीचे आना है, ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पे डाल देना है। ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पे डालने के बाद आपको नीचे आना है, जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप मेल है तो मेल पे क्लिक करेंगे, फीमेल है तो आपको फीमेल पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। अगर आप थर्ड जेंडर है तो आपको थर्ड जेंडर पे यहाँ पे क्लिक करना है। सारी डिटेल आपको फिल करनी है। उसके बाद आपको अगले वाले कोड पे आ जाना है। अगले वाले यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने फोन नंबर को यहाँ पे डाल देना है। जैसे अपने मोबाइल नंबर को डालेंगे नेक्स्ट पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आपको मिलेगा what is the work do you do. देखो यहाँ पे लिखा हुआ है सैलरी जॉब। अगर आप यहाँ पे सैलरी जॉब है तो सैलरी पे जॉब पे क्लिक करना है। बिजनेस करते हो तो बिजनेस पे क्लिक करना है। पार्ट टाइम जॉब करते हो तो आप पार्ट टाइम पे क्लिक करना है। स्टूडेंट, अगर आप एक स्टूडेंट है ना तो भी आप यहाँ पे loan ले सकते हो। तो भाई काफी अच्छी एप्लीकेशन यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट है तो भी आप यहाँ पे loan ले सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट के थ्रू loan के लिए अप्लाई करेंगे आपके पास एक I D card यहाँ पे होना चाहिए। अगर आपके पास I D card होगा तो आप यहाँ पे loan के लिए अप्लाई कर पाएंगे। लुकिंग फॉर the job अगर आप करते हैं तो उस पर क्लिक करना है। शॉपकीपर अगर हो तो उस पर क्लिक करना है। अगर ऑथर है तो आपको ऑथर पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे मैंने बिजनेस पे टैप कर दिया, आपको अपने हिसाब से कोई भी यहाँ पे टैप कर देना है। अब यहाँ पे लिखा what is the monthly income. अब आपकी मंथली इनकम कितनी है। आप काफी लोग यहाँ पे क्या करते हैं, जब मंथली इनकम डालते हैं ना तो कई लोग तो पंद्रह डाल देते हैं, कई दस ही डाल देते हैं। भाई उनको बिल्कुल भी पता नहीं होता कितनी इनकम यहाँ पे डालनी है। अब यहाँ पे देखो यहाँ पे डाल रखी है पचास हजार रुपए की इनकम। आपको पचास हजार रुपए की इनकम यहाँ पे नहीं डालनी, कम से कम आपको इनकम डालनी है तीस हजार प्लस। आपको तीस हजार प्लस इनकम डालनी है। आपको नीचे आके अपनी लैंग्वेज को यहाँ पे सिलेक्ट करना है और आपको नीचे आके सबमिट वाले सेक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब जैसे पे क्लिक करेंगे आप एक न्यू पेज पे आ जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्यूआर कोड का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा और आपको करना क्या, please do you not close the app. तो यहाँ पे आपको अगले वाले पेज पे आ जाना है। अगले वाले पेज पे आएंगे तो यहाँ पे आपको अपनी एक सेल्फी यहाँ पे लेनी पड़ेगी। अब यहाँ पे देखो आपको जो सेल्फी लेनी है ना तो यहाँ पे आपको ब्राइट लाइट में आपको यहाँ पे सेल्फी लेनी है और आपको नीचे आना है। कोई भी आपको नो ग्लासेस यहाँ पे डाले हुए नहीं होने चाहिए, ना तो आपको हैट यहाँ पे डाल के फोटो खींचनी है। अगर आप हैट डाल के फोटो खींचोगे तो आपका loan यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे ग्लासेस डाल के फोटो खींचोगे तो भी आपका loan यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा। आपको सिंपल तरीके से फोटो खींचना है। उसके बाद आपको प्रोसीड वाले सेक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे मैं जल्दी से अपनी एक सेल्फी यहाँ पे कैप्चर कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपनी एक सेल्फी यहाँ पे ले ली। सेल्फी लेने के बाद आपको नीचे आके अगले वाले पेज पे यहाँ पे एंटर कर लेना है।
तो यहाँ पे आपको मिलेगा आधार कार्ड नंबर। देखो यहाँ पे आपका जो भी आधार कार्ड नंबर है ना, जैसे मान ले आपके आधार कार्ड पे जो भी नंबर है उस आधार कार्ड नंबर को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। अच्छे से आपको चेक करना है, नीचे आना है, इस जो आपको कैप्चा मिल रहा है इस कैप्चा को आपको फिल करना है और आपको इस वाले बॉक्स में आपको यहाँ पे फिल कर देना है। अब जैसे जैसे इस बॉक्स में आपको फिल करेंगे आपको थोड़ा सा वेट करना है, उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले सेक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो अब आपके मोबाइल पे ओ टी पी आ जाएगा। देखो जो भी ओ टी पी आएगा उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे फिल करना है और आपको कंटिन्यू वाले सेक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब जैसे पे क्लिक करेंगे आप एक न्यू पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना जो भी छह डिजिट का पिन यहाँ पे बना लेना है। अपने हिसाब से आपको जो भी पिन बनाना है वो पिन को आपको बना के कंटिन्यू वाले सेक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो अब आपकी जो के वाई सी थी वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो हमने के वाई सी करी थी आधार कार्ड की वो हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। तो डिजी लॉकर के जरिए हमने जो आधार कार्ड की के वाई सी थी उसको हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया। उसके बाद आपको अलाउ वाले सेक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो अब आपकी एप्लीकेशन चली जाएगी इन प्रोग्रेस में। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है आपके जो एप्लीकेशन है इन प्रोग्रेस में जा चुके हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा एक से दो मिनट का। तो जैसे आप एक से दो मिनट का यहाँ पे वेट करेंगे आपके सामने जो भी लिमिट होगी वो यहाँ पे निकल के आ जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं फाइनल मुझे पूरे आठ हज़ार रुपये की मुझे यहाँ पे लिमिट मिल चुकी है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले नीचे देख लेना है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है ट्रांसफर टू अकाउंट। देखो यहाँ पे मैंने आपको सिंपल तरीका बताया था, इसको आपको अपने बैंक खाते में ट्रांसफर करना है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले करना है कि यू पी आई I D अपनी यहाँ पे डाल देनी है। अब यहाँ पे मैंने अपनी यू पी आई I D यहाँ पे डाल दी, आपको भी अपनी यू पी आई I D यहाँ पे डाल देनी है। बैंक का अकाउंट का जो नेम है वो नेम आपके यहाँ पे निकल के आ जाएगा। जितनी भी आपको लिमिट को ट्रांसफर करना है उतनी लिमिट आप यहाँ पे ट्रांसफर कर सकते हैं। अगर मैं आठ हज़ार रुपये की लिमिट को ट्रांसफर करता हूँ मेरे खाते में आएंगे अठहत्तर सौ ग्यारह रुपये। रिपेमेंट मुझे करनी है तिरानवे सौ अट्ठासी रुपये की। तो भाई काफी अच्छी एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आपको इस एप्लीकेशन का जो loan था तो लाइव प्रूफ आपको अप्लाई करके दिखाया, कैसे आपको अप्लाई करना है, कैसे आपको बैंक खाते में लेना है। भाई क्योंकि मुझे अभी इस loan की यहाँ पे जरूरत नहीं है। अगर आपको इस loan की जरूरत है तो भाई इस एप्लीकेशन पे आप loan के लिए ट्राई कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन का लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, आप जल्दी से जाएगा उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने मेरी वीडियो को पूरा देखा होगा तो वीडियो के बीच में भी आपको एप्लीकेशन का नाम यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगर आपको मेरी दी गई जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। Thank you दोस्तों।